अजी फ्रेंग्स गुड मोर्निंग हाव यू कैसे हो उठ गए सारे यह अभी वी रजाई में बैठे हो सारे और क्या किते है ठंड इतनी है और आज ना मैंने वैसे यह जैकेट पहन के देखी यह मेरे बेटे की है और यह देको यह बिल्कुल मेरे बंद भी नहीं हो रही है न मतलब फिर एकदम पूरी आजाती थी जैसे मेरे भाई वेगेरा की या उछादी को सब्हाबाद में फिर एकदम मोटी हो गई तो मैंने यह जैकेट का मैं आपको पूरी ऐसे बंद करके यह तो अब तो बंद नहीं होती ऐसे वो भी दिखाऊंगी बस मैं ज्यादा बात ना पहले तो 32 बार चीव करके खाना खाना है ठीक है जब तक पानी ना बन जाए उससे क्या है ना आपको जल्दी पेट भर जाएगा ज्यादा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी मुझे लगता है कि डाइट प्लान करने से अच्छा है कि जो भी आप रोज खाना खाते हो वही ख प्लाओंगी इसमें कि 300 ग्राम वो लेना है शुखा दनिया और 100 ग्राम लेना है मेथी ना और 100 ग्राम ही लेना है आमला ओके इन तीनों को पीस कर जब भी खाना खाऊ ना जैसे तीन टाइम खाना खाऊगे तो आधा चमस्ज इसको खालो ठीक है थोड़े से पानी के साद़ नमबर वन, खाना 32 बार चबाना है, दिन में 5-6 दफा गरम पानी मिना है, मैं तो 3 दफा ही पिती हूं, क्योंकि मेरे को बार बार बेंडिंग करते हुए उठना मुश्किल लगता है, मैं सुबा सुबा एक लिटर पानी गरम पिती हूं, ठीक है, और दपहर को खाना खाने से पानी के पहले बारा एक बज़े तक मैं एक लिटर गरम पानी दीरे-दीरे करके मतलब केबल पर रखा पानी एक जो है गर्वी भरके गर्म करके और फिर एक गलास दीर-दीर पिया फिर दीर-दीर ऐसे पी लेती हूं, और फिर शाम को खाना-खाने से एक डेड़ घंटा ज ज़ोरी है, नंबर बन 32 बार खाना-चπα के खाना है और मैं फो रूल करेंगी, इसाफोर पर लागू होते हैं तो घरम पानी तो सब पर लागू होगा था तो नहीं नहीं होता क्योंकि मैंने फिर अपनी केर करना छोड़ दिया ठीक है पहले तो मेरा बदन कम हुआ था दोड लगाने से एक गंटा मैं डेली सुबा उटके दोड लगाती थी और एक्सरसाइस बहुत कम करती थी कभी कर ली कभी नहीं और घर कारा सारा काम जैसे कोचे लगाना बैठ कर प्राइव पर नीचे चाड़ना इस तरह से उस वजह से उस मेरे ना धो बंद कर दिया था खाना और मैं और ब्राउन रइस जादे गूंक लगे गए तो ब्राउन राइस और ढही खालेती थी लेकिन अब मैं ऐसे हैं एसे हैं ना में यह ऑं चो इनक्षी कर रही हूं क्यू आपको कोई कहें बैंक में से आपने पैसे जल्दी से जल्दी खर्च करने हैं निकालने हैं ठीक है तो आप और और उसकी भी एक सीमा है भी इतनी सीमा में निकाल सकते हो तो आप सबसे पहले क्या करोगे सबसे पहले यही करोगे ना कि बैंक में से पैसे भी निकालने हैं और तो सबसे पहले पैसे बैंख में जमाघ में करने करें को एक के ओपर Vet क्रेया है पोर यह सबाई जाते हैं तो इसको आपने 30 20-20 kg वजन कम करने के लिए क्या करोगे जो आप का बढ़ रहा है उसको कम करोगे ना जो पर ऊसपे रोक लगा ऊगे उसी तरह मैं उस पर रोक लगा रही हूँ कि अब मेरा जो 5-6 kg वजन बढ़ गया है उसको मैंने कम करना है तो मैं ऐसा कुछ ना खाऊं जिससे की मेरा वजन बढ़े यह नहीं कि मैं एक किलो कम करूं एक फिर बढ़ जाए पहले हमें रोक लगा नहीं होगे वह रोक कैसे लगेगी एक तो आप तली वाली चीजा मत खाऊ ठीक है और केले वाली जादा चीजे मत खाऊ मतलब बज़न जो भी आप खाऊ ना रोज एनर्जी में कनवर्ट होता जाए चर्बी ना बने और तो आप धीरे-धीरे जो है आपके अंदर उत्सहाबी आएगा कई लोग ऐसे होते हैं ना कहते हम इतनी अक्सरसाइज करते हैं वजन नहीं कम होता वह इसलिए नहीं होता आप दोड लगाके आदा खिलो वजन कम करते हो 15 दिन दोड लगाके और एक खिलो गेल कर लेते हो खाके तो खाने पर जोड़ा कंट्रोल बंद और बस ऐसी चीज़े जिससे चर्बी नहीं बढ़ती जितने दिन आप वजन घटा रहे हो ना तो मतलब वजन भढ़ने भी मत दो उसके अगर आप वजन भढ़ने के लिए मैं तो सिरफ सौंफ खाती हूं है भी सौंफ खाना खाने के बाद चबा चबा के आदा चमच फिल दुपहर को आदा जरूर ही खाना है यह नहीं मोबाइल देखते हुए टीवी देखते हुए बिल्कुल अराम से शांत मन से यसे बगवान की पुजा करते हैं उस तरह से खाना खाना है और एक घंटा वाकिंग एक्सरसाइज यह तो आप अपने जीवन का नियम बना लो गर आपने यंग और तो अद्रवाइज नहीं अब यह को कि आप बड़ी शिक्षा दे रही है तो मैं तो मोटी से लिए होगी ना मैं फोलो नहीं करती थी इन्यों को आप कर रही हूं आपके सामने धीरे-धीरे मतला दो तीन महीने चार महीने में मेरे अंदर फरक आपको नजर आने लग अब मेरे को ना खुद को वजन तो त्वला में ने उतना ही है लेकिन मेरे को यहां से ना कमर से ऐसे महसूस होता है कि थोड़ा सा मास जैसे कम हो गया हो और एक बात आप गांट मार लो जिसकी तोंद जिसका पेट ज्यादा हैवी है ना वो बिमारियों की चड़ है अब तर नोर्मल आप कपड़े डालते जाओ तो मतर्स ट्रेट रहती है तार जैसे ही कोई बारी बर कम कपड़ा जैसे की तोल वाला कपड़ा यह जागा है वी जिसमें पानी हो उसको डालोगे तो तार एकदम नीचे आज़ती है आज़ती है उसी तरह से ही आपका पेट पे या है ऐसे करके चलना चीए ना में हमें ऐसे करके चलने लगए कि मुटाप्पे की वज़ा से इस तरह से तो इसी लिए ही वजन की वज़ा से हमारे शरीर पर जोर पड़ेगा और हमारा स्ट्रक्चर खराब होगा जिससे कि हम उमर से पहले ही दस साल पहले ही बुड़े हो यह सोच लिया शेकेट को पूरा अपने अंदर अप्चे से लगे कि मेरी और किसी की मांद के निडाली ऐसे फिट करना है ठीक है और मैंने लास्ट में जाते आते आपको बता रही हूं कि जो है तीक सो ग्राम धनिया यह बहुत ही अच्छा कारगर उपाहे है इससे metabolism जो है आपका जो पाचिन करिया है वो तेज होगी जिससे आपको जो खाना खारे हुआ आपको हजम होगा वो अब आपका बढ़ेगा नहीं ठीक है अब आपका मुटा पढ़ेगा नहीं उस पर रोक लग जाएगी और फिर आपको जो बढ़ा हुआ वजन है वो गटान यह जो उपये ऑना यह थायरड के लिए भी है अगर कोई शारीर रिप नीशन कीलना भी थायरड के लिए बैंता मने वह रहा कार्यगर एकिन अपको चुरन जो तो बहुंत हुआ नहीं होगा और को आपको थायरड के लिए मदικήकर अगर को जो आपको थायरड के लिए व conflicts करो मुझे मैसिस करो अपने अपने टीम बनाते हैं और सब के लिए एक अदर्शबसा हैं और सब को पतला करके छोड़ेंगे देखो प्लीज प्लीज मोटे होना युका भी मारी है और कही सारी विमारी ओके जनम देता है अब जब अदनान सामी इतना मूटे होने के बाव जो 230 तो घूब 967 तक आ सकते हैं तो हम not accessible है आपको किसी मोटिव बना oni को ब्लय की au देखो कि हँभी यह कर सकता है तो मैं क्यों यह कर सकतीth एक ऐसा कोच करके जिखाऊ में दुनिया भी हाव करे आपकी ठीक है प्लीज जो है नँट मत आपको तोडना तो मैं भी मेरे वीडियो आप देका करें लाइक करें शेयर करें मुझे भी है मुझे आपके सामने पतली होना है नेखू मैं डाइटिग करके पतली नहीं होना चाहती कोई युजी छोड़ के पतली नहीं होना चाहती हूँ प्यूंक़ ना पेले पतली थीती ना मेरे मुदं सारी जुरियां आ गई थी और ऐसे और सारे मुझे क conflicts तो आखी हो गया ते नुह है ना और कहने लगे ते मूटी ठीकती तमारा फेश पे तो थोड़ा सा सहीधा है ना इसलिए अब जो है ना मैं जो सब कुछ सब खाते होई खाती हूं बस चबा के खाती हूं गरम पानी पिती हूं और पोशिश करो भूख से तोड़ा कम खाओ थो कर दो कि मैं सुष्टी हूं भी मेरी हाइट भी कम है और मोटी भी हूं और मेरे कपड़े जचते नहीं है ऐसे इन्फिरुटी कॉंप्लेक्स आ जाता है और पतले होगे तो आप में कॉंफिडेंस भी आएगा है ना और सुंतर कॉन नहीं लगना चाहता सब भी लगना चाहत बाइ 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 सी यू बेस्ट अव लग